हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों एक वैकेंसी लेकर आ चुका हूं। अभी अभी यहां पे देख सकते हो नोटिफिकेशन जो है निकाली गई है। Central Coalfields Limited की तरफ से जो है अप्रेंटिस की भर्ती आ चुकी है। बिल्कुल दोस्तों पंद्रह सौ पैंसठ पदों पर यह भर्ती निकाली गई है, जिसमें आप लोग ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपका एग्जाम नहीं होगा, जी हाँ, और साथ ही आपका इंटरव्यू नहीं होगा, सीधी भर्ती है। तो पूरा वीडियो जरूर देखिए। इस वीडियो में बात करने वाले हैं योग्यता के बारे में, job location, salary, A to Z पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो प्लीज़ Job India को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जो है शेयर करिए। चलिए हम आपको लेकर चलते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैंने जो है ऑफिशियली नोटिफिकेशन गाइज ओपन कर रखी है और यहाँ पे ऊपर देखिए Central Coalfields Limited चार नौ दो हज़ार बीस की यहाँ पे डेट रखी गई है और इसका नोटिफिकेशन नंबर यहाँ पे देख सकते हो। इसमें जो है एन ए पी एस के तहत जो है अप्रेंटिस की भर्ती निकाली गई है। अप्रेंटिसशिप पोर्टल के माध्यम से जो है आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं I T I वाले, जिसमें फिटर के लिए चार सौ पच्चीस वैकेंसी रखी गई है। तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो है यहाँ पे फिटर के लिए रखी गई है। फिटर के लिए जो है चार सौ पच्चीस सीट रखी गई है। इसमें दसवीं प्लस I T I वाले, है ना, I T I fitter trade वाले, एन सी वी टी या एस सी वी टी दोनों से या दोनों में एक अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है गाइज। और यहाँ पे देखिए वेल्डर के लिए अस्सी वैकेंसी है, दसवीं प्लस आईटीआई वेल्डर वाले अप्लाई कर सकते हैं। एनसीवीटी चाहिए या एससीवीटी से जो है मान्यता होना चाहिए। और इलेक्ट्रीशियन के लिए छः सौ तीस वैकेंसी है। सबसे ज़्यादा वैकेंसी यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन की रखी गई है। तो इलेक्ट्रीशियन के लिए छः सौ तीस वैकेंसी है, जिसमें दसवीं प्लस आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं। मैकेनिक की एक सौ पचहत्तर वैकेंसी है, इसमें आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है कोपा के लिए पचास वैकेंसी है, आईटीआई कोपा से कर रखे हो तो अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे जो है इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी वाले जो है पच्चीस वैकेंसी है, अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो है आईटीआई, IT, ITES या आईसीटीएसएम ट्रेड से कर रखे हो तो अप्लाई कर सकते हो। मैकेनिस्ट के लिए पचास वैकेंसी है, मैकेनिस्ट ट्रेड से आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं। टर्नर के लिए पचास वैकेंसी है, आईटीआई टर्नर वाले अप्लाई कर सकते हैं। मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए पंद्रह वैकेंसी है, आईटीआई एमएलटी वाले जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। और मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन जिसमें यहाँ पे जो है पंद्रह वैकेंसी है पैथोलॉजी, पैथोलॉजी के लिए, इसमें आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं, पैथोलॉजी से रिलेटेड जिन्होंने कर रखा है अब आईटीआई। और एसए के लिए यहाँ पे जो है पचास वैकेंसी है, दसवीं प्लस आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आवेदन की अंतिम तिथि पाँच अक्टूबर दो हज़ार बीस रखी गई है। तो आप लोग जो है पाँच अक्टूबर दो हज़ार बीस तक अप्लाई कर सकते हो। स्टाइपेंड जो आपको मिलने वाली है सात हज़ार रुपये जो है आपको हर महीने मिलने वाली है। एक साल की जो है यहाँ पे अप्रेंटिस होने वाली है, ट्रेनिंग होने वाली है और एक साल तक जो है आपको यहाँ पे सात हज़ार रुपये मिलने वाला है। पाँच अक्टूबर दो हज़ार बीस तक जो है अट्ठारह से लेकर पच्चीस वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए आपका एज लिमिट, उम्र अट्ठारह से लेकर पच्चीस वर्ष, अट्ठारह से लेकर पैंतीस वर्ष जो है यहाँ पे एज लिमिट रखी गई है।
और यहाँ पे नीचे हम बता दें जिसमें प्रेफरेंस दिया जाएगा, अगर आप लोग झारखंड से आईटीआई कर रखे हो तो आपको जो है प्रेफरेंस दिया जाएगा। या ऑल इंडिया भर्ती है, सभी राज्यों के लिए है, बट जो झारखंड झारखंड के रहने वाले हैं, जिन्होंने झारखंड से आईटीआई कर रखा है, उन्हें जो है यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। कैसे अप्लाई करना है तो ये ऑफिशियली वेबसाइट है, इसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जा जाके अप्लाई कर सकते हो। और पाँच अक्टूबर 2020 से पहले जो है आप लोगों को यहाँ पे अप्लाई करना है। दोस्तों दसवीं प्लस आईटीआई के बेस पर, दसवीं प्लस आईटीआई के बेस पर जो है यहाँ पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। सीधे मेरिट के बेस पर जो है यहाँ पे आपकी भर्ती होने वाली है। तो मेरिट के बेस पर जो है आपका यहाँ पे मेरिट लिस्ट डिक्लेयर किया जाएगा। मेरिट लिस्ट के बाद जो है आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने, होने वाला है, जिसमें अक्टूबर तक जो है आपका रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो इस तरह से जो है यहाँ पे आप लोग फॉर्म को भर सकते हो। और भी कोई जानकारी चाहते हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऑल द बेस्ट दोस्तों। यह रांची झारखंड से भर्ती निकाली गई है, तो जॉब लोकेशन जो है रांची झारखंड होने वाला है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।